राजस्तान में अफीम के साथ साथ खेतों में तसकरों की जड़े भी पनथती है तसकरों की नजरे खेतों में अफीम के बीच पड़ते ही जम जाती है यूँ तो अफीम के खेती सरकारी एजनसी सेंटरल बीरो आफ नर्कोटिक्स की देखरेक में होती है लेकिन डोड़े को चीरा लगते ही तसकर और भी ज़्यादा सक्रिय हो जाते है नमस्कार मेरा नाम है विकी और आप देखना शुरू कर चुके हैं राजस्तान समवाद अफगानिस्तान म्यामार के साथ भारत में वैद रूप से अफीम खरीदने वाला दुनिया का सबसे बड़ा देश है अफीम का इस्तमाल मौर्फिन, कोडिन और थिबिन जैसी दवाए बनाने में लिया जाता है अफीम के ये अधिकतर उत्ताद या तो देश में इस्तमाल कर लिया जाते हैं या फिर इनका निर्याद कर दिया जाता है यानि विदेशी देशों को एक्सपोर्ट कर दिया जाता है मद्यपरदेश, उत्तरपरदेश और राजस्तान में एक लाग से भी जादा किसान पोस्त की खेती करते हैं अफीम की बात की जाये तो अफीम को काला जहर और काला सोना भी कहा जाता है इसके फूल सफेद होते हैं और अब जैसा राजस्तान के कई हिस्सों में अफीम की खेती करना लीगल होता है सरकार खुद इसका लाइसन्स देती है पर उसके बाद भी कई किसान सर्फ पैसे के लालच में आकर तसकरों से हाथ मिला लेते हैं और मोटा पैसा कमाते है आपको बता दू कि खेत में तयार अफीम पर सबसे पहले सरकार का हकोतायल लेकिन सरकार को टैस्टॉक देने के बाद कई किसान बची हुई अफीम तसकरों के हवाले कर देते हैं तश्करों को बेशने के लिए किसान अफीम को जमीन में सीक्रेट रूप से दवा कर रखते हैं ये यू कहूं की गार देते हैं अफीम की खरीद तो सरकारी खरीद की अगर बात की जाए तो 17-100 रूपे से लेकर 25-100 रूपे किलो के बीच लेकिन अगर तश्करों की बात करूँ यानि ब्लैक मार्केट की तो एक लाग रूपे प्रती किलो के इसाब से बिक्ती है इसी लालच में अफीम तश्करों को खेत में गुस्पेट करने का मौका मिल जाता और किसान भी मूटे पैसे को देखते हुए तश्करों को आने देता है एसी कारवाई में सबलता पाई है रायपूर जाटन में जहां जिला स्पेशल टीम सिंगाना पुलिस ने क्योर्टी ने सर्सों की खेती की आड में अवैद अफीम की खेती पकड़ी है और आठ कुइंटल सत्तर किलो अफीम के साथ आरोपी राजबीर को गिरफतार किया है आपको बता दू कि पुलिस ने मौके से 21.650 अफीम के पौदे बरामत किया है जुनजनू पुलिस अदीक्षक मनीश्त्रिपाटी ने जिले ऑपरेशन में दर पकड़ चला रखा है जिसके तैयत सिंगाना थाना शेत्र में अवैद अफीम की खेती की सूचना मिली थी और जब मौके पर पुलिस कारवाई करने पहुची तो औरोपी को रंगे हाथ पकड़ लिया जब औरोपी को देखा तो औरोपी ने खेत में अवैद रूप से 8 कुटल 70 किलो अफीम खेत के बीच में उगा रखी थी जिसे पुलिस ने जब्त कर लिया है अब आप लोगों के दिमाग में सवाल आ रहा होगा कि सरकार खुद जब इस चीज की परमीशन देती है तो फिर कारवाई क्यों तो आपको बता दू कि एक किलो ग्राम अफीम के एक हजार रुपे मिलते हैं सरकारी खरीद की जबकि बलैक बजार में या इसकी कीमत 50,000 रुपे परती किलो या इससे भी ज़ादा हो सकती है दूसरी फसलों के मुकाबले अफीम की खेती में जोकिम और मेना दोनों बहुत ज़ादा होती है इसलिए अगर किसानों की बात की जाए तो किसान कहते हैं कि 10,000 रुपे परती किलो हमें मिलने चाहिए और अफीम की खेती करने वाले किसान कहते हैं कि उन्हें दूसरी फसलों की तरह अफीम की खेती पर मुआफ़ज़ा नहीं मिलता सरकारी rates भी कम है तो इनी दोनों कारणों को लेकर किसान अपनी फसलों को सरकार से जादा बेचने से जादा विश्वास रखते हैं तसकरों को बेचने में और उन्हें लगता है कि इससे वो मोटब ऐसे कमा सकते हैं पर ये सोचते ही ये काम करते ही वो एक लीगल काम को एक लीगल काम में बदल देते हैं और सरफ पैसे के लालच में अवेद खेती करने लगते हैं जो कानून की नजर में और कानून रूप से दोनों की गलत हैं एक जुर्म है यति राजिस्तान समवाद के एक खास रिपोर्ट कैसी लगी आपको कोई रिपोर्ट आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं और साथ ही ऐसी और अपडेट के लिए आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल राजिस्तान समवाद को खाने की एक खास बात होती है खाना ज्यादा पेट में है पर खाना कैसा है यह बताता है आपका चेहरा अब इन हस्ते मुस्कुराते चेहरों को देखकर आप अन्दाजा लगा ही सकते हैं कि खाना कैसा था हरे भाई जब रेस्टरॉन जैसा टेस्ट आपको घर पर मिलेगा आपका फेवरेट फूद टेबल पर मिलेगा वो भी महस कुछ मिंटों में तो क्यों नहीं होगी खुशी और इस खुशी का कारण है मोटुशेफ और उनके प्रोड़क्स मोटुशेफ आपको देता है ड्राय मिक्स और ग्रेवी जिसकी मदद से आप पा सकते हैं आपकी घर की प्यॉरिटी के साथ रेस्टरॉन जैसा टेस्ट महस कुछ ही मिंटों में तो अब आप इनी से सुनिये की कैसा लगा इनको मोटुशेफ का खाना I have tried Kalakand mix of Motu Chef. It was very quick and very easy to make with the steps given behind the packet. I can't really explain how easy it was and it was so quick journey with the very best Kalakand ever. I will strongly recommend all the products of Motu Chef and specially Kalakand mix. It was absolutely delicious. I just want to say that I am loving it. The food of Motu Chef is ready to prepare. The food is very nice. The Motu Chef ready to cook items. When you talk about ready to cook items, you normally feel that the dessert looks fresh but it was awesome experience. It looked really fresh. The Vekin Ke Raddo was awesome and the pasta gravy is also awesome. All the vegetables are having a very nice gravy which is given by Motu Chef. Seriously, not you, not you, not you, not you. Perfect, perfect, perfect. It is really very delicious. Just like home made, they are without preservatives. So I would really recommend all of you to have them at your houses. The Vekin Ke Raddo was ready to cook items and see if I can cook food. I will make food. आपना से तो शेर